सुन्दर कोकन में आप सभी का स्वागत है जैहिन मैं मुबीन सात्यों इस वक्त मैं हूँ महार से आठ किलो मीटर की दूरी पर नाता और नाता गाओं के बाहर गांधारी नदी को लगके साथ एकर प्लोट है है उसमें प्लोटिंग हुआ है कुछ बिका है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कितना बिका है जो आगे कब विका है वो क्यारेट से जो पीछे है वो क्यारेट से तो मैं इस वक्त खड़ाओं यह देख रहे हैं यह रोड यह जो है राइगर रोड से यह अंदर की तरफ आया है गांधारी नदी के ओपर से पूल है बिरिज है बिरिज से होते हुए फिर वापस इस जग गुंठा लेना चाहते हैं उनके लिए है यह वीडियो मैं इन्वेस्टर के लिए खास कोई इन्वेस्टर होगा इसलिए ने जो दो दो चर्चर गुंठा की ताकत रखता हो उसके लिए यह वीडियो है अब हम चलेंगे जगे की तरफ यह देखें यह रोड जो है वो माण की तरफ से आया राइगर रोड से अंदर बराबर हम लोग देड़ किलो मीटर पर हाँ खड़े हैं अब वहां से चाड़िशे किलो मीटर नात फाटा है यह गाड़ी खड़ी है हमारी यह रोड गया है राइगर की तरफ सीधा यह रोड गया आड़ी अंबरला देख रहे हैं आप लोग अब मैं आप लोगों को जगा दिखाता हूं यह दिखें यह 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 जो बांध है यह बांध से इस तरफ पीछे तक इनकी जगे थी जगे में भाई साब आगे का जो कुछ प्लॉट है यह देड़ लाग रुपे गुंठे से इन्होंने दो दो गुंठे का प्लॉट करके बेचा हुआ है और देखें यह पोल मार के लोगों को ताबा दिया रेजिस्ट्री भी इनकी हो गई है यह इसी रेजिस्ट्री इनकी हो गई है अभी पत्थर वगेरा गिरा है इसमें इसका वो जोता वगेरा करके ले रहे हैं जिनोंने लिया है ठीक है यह देखें यह इसे पोल लगा हुआ है और यह जो गाड़ी खड़ी है यहां से अंदर के लिए पंद्रा फिट का रस्ता है यह देखें यह अंदर से इन्होंने पंद्रा फिट का रस्ता लिया हुआ है देखें यह इसे और इधर पे साई बाबा का मंदिर है बावडी है जगे में तो पानी कभी कोई इसू नहीं है सारे प्लॉट जितने भी लोगों ने लिये हैं सबको पानी बराबर मिलेगा यह देखें यह रस्ते पे चलगा यह देखें यह पोल जो गिरा हुआ यह से लाइन से यह से देखें गाड़ी के तरफ यह प्लॉट दो दो गुंठे के प्लॉट यह पे इन्होंने सेल किया आख पीछे जो प्लॉट है वह एक लाग दस हजार पर गुंठा दो गुंठा मतलब दो लाग भीस हुनधा मतलब चार लाग चानिस हजार laquelleral work साही बाबा का इसको भी थोड़ा सा दुरुस्त करने की जरूरत है जब लोग हो जाएंगे फिरी तो यह भी दुरुस्त कर लेंगे अभी हमारे सेट लोग थोड़ा सा काम में वीजी है बेराल वो तो जरूरी है यह भी हम रस्ते पर चल रहे हैं यह रस्ता शूटा हुआ पं यह जाड के अंदर ना साड़े चार मिटर का रस्ता है यह आप सामने देख रहे होंगे यह है बात्षेति यह सब कुछ उंचा नीचा जो देख रहा है वो जेसी भी से प्लोटिंग करेंगे और मैं आप लोगों को कुवा दिखा दूं जो जरूरी यह सब करें यह देखें य यह है कुवा और इसमें काफी पानी है और यह साल के बारा मेने भरा भारा हुआ मिलेगा आपको यह देखिए ठीक है कि यह देखिए यह इसे जगे है और काफी बड़ा है कुवा यह मैं आप लोगों को बता दूं कि कम से कम यह 25 बीस बीस फिट का यह चौड़ाई है और डीप तो जितना होगा वह होगा यह फिलाल पांच दस पंदरा फुट पर पानी है अचा लाइट का पोल भी जगे में है देख लो तो लाइट का भी कोई इश्व नहीं है यह प्लॉट आप देख लिजेए इस सारा स्टेट टेबल प्लॉट है अब फिर जगे के पीछे गांधारी नदी ठाल मारा हुआ है प्थर का पूरे साथ एकर को पत्थर का ठाल मारा हुआ है अगर कोई ऐसा है कि भाई जो बच्ची भी जगह है वह एक साथ लेना चाहता तो वह भी कॉंटेक्ट कर सकता है उसके लिए जो भी रेट होगा वह फाइनल बैट के डिसाइड मालिक के सामने बिठा दूंगा जुनके हाथ में यह है जिन्होंने एग्रिमेंट किया हुआ है उनके हाथ में आप लोगों को बिठाओंगा आप लोग जो है बैट के सामने साओधा कर सकते हैं वीव अच्छा है यहां से राइगड भी दिखाई दे रहा होगा आपको देख लीजिए यह देखिए राइगड दिख अदि आडेगो घचने के लिए और देखिए यह देखिए हम हां नदी तो देखना न सर बिना नदी देखे कैसे चलेगा नहीं लोग बो बहुत सारा भटी है लोग कभीकभी कमेंट कर देती ओूटा ठीक है सबको हक है आजादी है भारत आजाद है हमारा यही हमारे मुलक की खुबसूरती है कि हर कोई अपनी बात रख सकता है ठीक है तो आप लोग को पूरा अधिकार है आप अपनी बात रखें जिस तरह से चाहें मेरा काम है साथी आप लोगों को अच्छी चीज चाहिए में है और उनको गाउं में घर बनागाना है गाउं होना चाहिए देखे करोना ने हमको सिखाया है करोना ने हमको सिखाया है गाउं होना बहुत जरूरी है क्योंकि गाउं का जो वातावरन है आप महीने मेंने साल में अगर एक महीना रहके चले जाए अस तरह तो आ देखे यह नदी का भाग है यहां से पीछे यह देखे यह नदी का भाग है यह देखे पूरा आप लोगों को पानी यह ऐसे चला गया है आगे तक इसके बार्ड यह मिल जाते हैं यह पानी खतम नहीं होता और वोईसे भी हमारे पाद कुवा है सिर्फ इसलिए कि बारिश में बारिश के बाद भी खुबसूरत जर्णा बहता हुआ मिलता है पानी तो उसमें तोड़ा सा उसका क्लाइमेट का फरक पड़ता है और उसका जो नजारा होता वही अपना एक अलग होता है यह देखिए यह इसे कम चार जगे के चारों तरफ जो यह देखिए यह इसे आप लोग जो है वो मेरी बात को ध्यान से सुनें देखें यह देख लिजए यह जमीन पूरी टेबल है सात्यों अच्छी बात यह है कि आप दो गुंठा चार गुंठा जितना लेना है आप ले लो और वो रजिस्ट्री करके देंगे आपको साथ बा बाकी बात हैं जो है जो है जो आप वीजिट आओ करो डॉक्यमेंट देखो ले आउट उसका पेपर देखो उसके बाद में जो भी होगा वो डिसाइट करो एरिया देख लो आप देख लिए यह इसे पूरा एरिया है इसे अगे देखिया हुआ है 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 यहां पर फूल का जाड़ है मैंने सुचा आप लोगों को भी दिखा दूं कौन सा पेड़ है तो मैं नहीं जानता लेकिन फूल बड़े खूबशूरत है तो क्यों आप लोगों को दिखा दूं देखें है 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 यह दिखेंग शाथ यह पूरा दिखाने का मेरा काम पूरा होच चुका है आप लोगों को पूरी जगे में देखेंगे इसमें जगा दिखेंगा पूरा पत्थर का कंपाउंड यह देखें चार तरफ से आया हुआ है अब अब लाइट का पूर जगे में है पानी है लाइट है पानी है सब कुछ गर बना सकते हैं आप यहां प liksom देखेंगे चार गुंठा ले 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 देखेंगे कीजीए मेरा जो फी है वो सört दो परसंट है है तो मैं अपने Candre Frage 2% मेरी फीस है आप लोग आये विजिट की जो वीजिट कीजिए विजिट चार्ज 1,000 है आप जगह ले लेते ह हैं सवुद़ा हो जाता आपको जार्टम हो जाता आपको तो मैरे मेरे चार्ज में कम हो जाएगा जो सब्सक्व erste चार्ज में कम हो जाइगा जो फिर सम overview of तो भाई वह जड़ा पहल करें कि यसी अच्छी चीज यह भी मैंने वीडियो दो दिन पहले पी डाला है वह भी वीडियो अच्छा वह भी जगे बढ़िया है लेकिन यह जगे उससे 20 किलोमिटर पहले स्वारी साथ 24 कि यह महार से तुरंट साथ किलोमिटर पहले यह महार से तुरंट साथ किलोमिटर पर है और वह जो है महार से तेविस 24 किलोमिटर पर है तो दोनों चीज़े हैं वह मास राइगड किले के पाइथे के पास है और यह थोड़ा राइगड किले से सोला किलोमिटर महार की तरफ है बाकि मुंबई जो है वह वही जो डिस्टेंस है अबाव 171 80 km पूने जो है वह 151 45 50 km और गोवा रोट से जो है वह साड़े छे किलो मेटर राइगर रोट से जो है वह सवाव किलो मेटर अंदर ठीक है और इसका लोकेशन आप लोगों को जब भी लगे का मैं भेज दूँगा आप मुझे से डिमांड करें मैं लोकेशन आप लोगों को भेजूँगा बकिया आप लोग जो है वह देखें क्या इसका नंबर मेरा तो इसक्रीन पर रहता ही है फिर भी मैं बोल देता हूं 97643 00091940316625 अब लोग जो है वह वीडियो को देखें पसंद आता है नहीं पसं किसी को चाहिए कुछ अलग से हटके तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है मैं उस पर जरूर काम करूंगा आप लोगों के लिए मैं तलास हूंगा बस सिर्फ एक गुजारी से आप लोग वीडियो देखते देखते लाइक कर दिया करें कम से कम लाइक हो जाएगा तो कैसा है और भी लोगों को तक वीडियो जाएगा और मुझे थोड़ा रिवार्ड मिल जाएगा ठीक है रिवार्ड मिलना यह होता है कि किसी जरूरत मन तक अगर यह चीज पहुंच जाती है जो के भले वो कीमत देके लेकिन बास अवकाद ऐसा होता है कि कीमत लेके घू छोड़ दूँगा लेकिन यहां पर होता ही है फला से फलान ने लिया फला से फलान ने तो वो दज 20,000 वो इसी बढ़ जाता है तो वो आपका बच जाएगा ठीक है बाकि आप लोग तो जादा समझदार है मैं मेरा काम जो था वो मैंने किया आप लोग अपना काम करें पताएं दूसरी बात यह कि वास्तु के लिए जिसको चाहिए इसका फेस जो है वो वास्तु के हिसाब से देखना चाहता है इसका फेस बेस्ट है और इस्ट में नदी है जो के नौः तरफ बहती है है साउथ की तरफ बहती है नौर्थ ते साउथ की तरफ बहती है बकिया आप लोग आके जगे पर जो भी है वो देखें अब इस वीडियो में इतना ही आके फिर मुलाकात होगी इंशाल्ला जाहिन जाय महारास्टा सलाम अलेकुम रहमतुल्ला